हेलो एवरीवन, इस क्लास में हम बात करेंगे board examination and entrance test के बारे में। बोर्ड एग्ज़ाम आप लोगों ने दिए हुए हैं। अब वो आपके दिमाग में क्वेश्चन आया होगा कि फ़र्स्ट, सेकंड, थर्ड या फोर्थ, पहले की टाइम की बात कर रही हूँ जब फिफ्थ क्लास भी आपकी बोर्ड की क्लास हुआ करती थी। तो first, second, third, fourth class तो नॉर्मल पेपर आप स्कूल में देते थे, लेकिन फिफ्थ क्लास के पेपर देने के लिए आप किसी और जगह जाते थे या किसी स्कूल जो बोर्ड ने सेंटर अलॉट किया होता था वो किसी एक स्कूल में के बच्चे उसी में अपने जो पेपर होते थे वो देते थे। फिर उसके बाद eighth class, tenth class, plus two, ठीक है, ये सारी क्लासेस क्या थी, बोर्ड की क्लासेस थी। तो डिफरेंस क्या है Board Examination और जो आपकी स्कूल मैनुअल एग्जामिनेशन होती है बाकी क्लासेस की, तो ये हम हम समझेंगे, ठीक है। आज के टाइम की हम बात करते हैं तो टेंथ और प्लस टू की क्लास को ही बोर्ड की क्लास तक हम लेते हैं, यानी कि बोर्ड की क्लास माना जाता है उनको। और इसी के साथ हम बात करेंगे Entrance Test की। ये टर्म्स भी आपने आ, मतलब इसके बारे में आप फेमिलियर होंगे, नहीं पता होगा कि किस कॉन्टेक्स्ट में हम इसको यूज़ करते हैं, तो वो डिटेल में इस क्लास में हम समझने की कोशिश करेंगे। अब Board Examination का कॉन्सेप्ट समझते हैं, अलग है ये, ये तो आपको क्लियर हो गया कि Board Examination आपके स्कूल की एग्जामिनेशन जो होती है उससे अलग है। तो Board Examination एक ऐसा एग्जामिनेशन बोर्ड है जिसमें आप बोल सकते हो कि is an organisation that set examinations, is responsible for marking them and distributes results. ये काम होता है बोर्ड एग्जाम जब होते हैं तो किसी ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू ही पेपर सेट किए जाते हैं, वही रिस्पॉन्सिबल होते हैं कि नंबर उन्होंने कैसे मार्किंग करनी है और जो रिजल्ट है उसको भी डिस्ट्रीब्यूट करना है, बताना है, ठीक है। Some are run by the government entities and some are run as not for profit organisation. कुछ ऐसी ऑर्गेनाइजेशन होती है जिन्होंने, यानी कि मेनली ये प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है, जिन जिन्होंने अपने आ, जो बोर्ड हैं वो बनाए हुए हैं, ठीक है। कुछ गवर्नमेंट एंटिटीज़ होती हैं। अब हम जानेंगे वो कौन-कौन से बोर्ड हैं। मेनली हम बात करेंगे यहाँ पर इंडिया के ही कॉन्टेक्स्ट में। How many types of boards exam are there? तो टोटल फाइव टाइप्स होते हैं बोर्ड के इंडिया के अगर कॉन्टेक्स्ट में बात करते हैं मेनली। इसमें से कुछ आपने आई थिंक आपने तीन जो बोर्ड हैं उनके बारे में आप अच्छे से जानते होंगे, दो हो सकता है आपके लिए नए हैं, ठीक है। तो फर्स्ट जो है सीबीएसई बोर्ड, सुना है आपने इसके बारे में। आईसीएसई बोर्ड, इसके बारे में भी सुना होगा आपने। थर्ड है आपका स्टेट बोर्ड। जितने भी स्टेट्स हैं इंडिया की, हर स्टेट का अपना एक बोर्ड होता है। फॉर एग्जांपल जैसे हम हिमाचल से हैं तो हमारा क्या है, एचपी बोर्ड, जो धर्मशाला बोर्ड है वो स्कूल ऑफ एचपी बोर्ड धर्मशाला जो है वो है हमारा बोर्ड, ठीक है? स्टेट बोर्ड की बात करते हैं। फिर आता है I G C S C and I B. तो ये जो आई जी सी एस सी है, इसकी फुल फॉर्म है international general certificate of secondary education, ठीक है? और ये क्या है, थोड़े इंग्लिश बेस्ड लैंग्वेज, जो इंग्लिश लैंग्वेज है उस पर बेस्ड ये बोर्ड है, इंडिया का ओरिजिन नहीं है, ये इनकी रिकॉग्निशन किसी और कंट्री की है। वैसे ही आईबी बोर्ड भी इसी तरीके से है और ये प्रैक्टिकल एजुकेशन के ऊपर मेनली बेस्ड है जो आईबी बोर्ड है, ठीक है। थोड़ा सा टफ बोर्ड भी मानते हैं, प्रैक्टिकल यूटिलिटी और आ, मतलब जो चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन की बात तो करते ही हैं, लेकिन इंटरनेशनल लेवल पे कैसे तैयार करना है सिटीज़न को वो इसमें ज़्यादा सिखाया जाता है। अब सेकेंडरी सॉरी सीबीएसई बोर्ड की बात करते हैं, वो तो आपको पता है central board of secondary education, और स्टेट बोर्ड हमने बता दिया। आईसीएसई बोर्ड इसकी फुल फॉर्म है Indian certificate of secondary education, ठीक है। इन बोर्ड के बारे में आप थोड़ा बहुत जानते होंगे, ठीक है। तो मेनली बोर्ड का काम है कि पेपर कंडक्ट करवाने, पूरा सेट तैयार करना और किस तरीके से उनका रिजल्ट तैयार करना, ये सारी की सारी जिम्मेवारी होती है बोर्ड की, ठीक है। सीबीएसई जो है सेंटर का बोर्ड है ये, ठीक है। अब इसके बारे में थोड़ा और डिटेल में जानते हैं। What is the purpose of board exam? अब देखो नॉर्मल एग्जाम भी होते हैं, लेकिन बोर्ड एग्जाम करवाने का क्या उद्देश्य है? A board must understand the purpose of a licensing examination in order to appreciate the process of developing, maintaining and administering administering it. यानी कि मतलब ये रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने ऊपर लेते हैं। इसका एक फ़ायदा और भी है, ये भी पर्पस है कि पूरा जो एक सिस्टम है, एजुकेशन सिस्टम है, उसमें आ, एक तरीके से आप ये भी बोल सकते हो कि एक सेटअप बनाने की कोशिश की जाती है ताकि पूरे एजुकेशन सिस्टम को भी आप जांच सकते हैं, जांच उसकी की जा सकती है बच्चों को इवेलुएट करने के लिए एक सिस्टम की तरह जब आप उसको इम्प्लीमेंट करते हैं। अब देखो क्या प्रोसीजर है बोर्ड की एग्जामिनेशन कैसे होती है। तो बोर्ड की एग्जामिनेशन आपको याद होगा कि जब आप नॉर्मल स्कूल में अपने पेपर देते हैं तो वो आपको ज़्यादा कोई फॉर्मेलिटी नहीं करनी होती है, कुछ जो फॉर्मेलिटीज़ होती हैं वो आपके टीचर ही पूरी कर देते हैं। लेकिन बोर्ड के एग्ज़ाम जब होते हैं, स्पेशल आप फॉर्म भरते हो, ठीक है, और सिग्नेचर उसमें करते हैं, बाकी भी चीज़ें छोटी छोटी आपको याद आ रही होंगी, आपने जो अपने टाइम पे जब बोर्ड के एग्ज़ाम फिल किए होंगे, फॉर्म फिल किए होंगे या बोर्ड के एग्ज़ाम दिए होंगे, तो क्या आपको ध्यान आ रहा है वो एक बारी रिकॉल कर लीजिए। देखो each of the examination takes simultaneously across the country. CBSE की हम बात करते हैं तो सीबीएसई से एसोसिएटेड जितने भी स्कूल हैं उसमें क्या होगा, देखो हर एक बोर्ड का अपना uh, अपने इन्होंने रूल एंड रेगुलेशंस जो बनाए हैं वो वो साथ में uh, रखेंगे ये, ठीक है।
तो each of the examination takes simultaneously across the country. CBSE से एसोसिएटेड जितने भी स्कूल हैं वो उनकी एग्जामिनेशन का टाइम पीरियड एक जैसा होगा पूरा, पूरे साल में जब भी वो एग्जाम कंडक्ट करवाएँगे, ठीक है। अब एचपी बोर्ड की हम बात करेंगे तो एचपी बोर्ड से एसोसिएटेड जितने भी स्कूल्स हैं, जितने भी एफिलेटेड एफिलेटेड स्कूल होंगे हिमाचल के, तो क्या करेंगे उसी टाइम पे जब बोर्ड उनको एग्ज़ाम कंडक्ट करने के लिए टाइम पीरियड देता है तो उसी के अकॉर्डिंग वो अपने एग्ज़ाम कंडक्ट करते हैं। थोड़ी वेरिएशन होती है जैसे, लेकिन जो बोर्ड की क्लासेज हैं वो सेम ही चलती हैं, ठीक है। Security is usually high for the this board examination. Normal examination में उतना ध्यान नहीं रखते हैं, लेकिन इन uh, ये जो एग्जामिनेशन है इसमें सिक्योरिटी का पूरा ध्यान रखा जाता है। Question paper are distributed by the overseeing, जो भी ध्यान रखा बोर्ड एग्जाम में जिसकी ड्यूटी लगती है वही इसकी उनकी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। Board of education and their contents are guarded closely under until the exam begin. ये तो आपको पता है कि पेपर जो होते हैं ना पूरे सील लगी होती है उनमें। जब आपके सामने आप एग्जामिनेशन हॉल में आप बैठ जाते हैं, आपके सामने ही वो पैकेट खोला जाता है, तो पूरा सिक्योर करके रखा जाता है जो भी क्वेश्चन पेपर है। और ये कुछ रूल्स हैं कैलकुलेशन को कैलकुलेशन करने के लिए कोई भी कैलकुलेटर या कोई और मशीन आप यूज़ नहीं कर सकते हो, किसी भी तरह के गैजेट को यूज़ करना उसमें मना है। और एग्जामिनेशन अप्रॉक्सीमेटली या तीन घंटे का पेपर होता है, ये टाइम दिया गया है। अब ये तो प्रोसीजर हो गया कि किस तरीके से बोर्ड एग्ज़ाम को कंडक्ट करते हैं। अब इवेल्युएशन ऑफ Board Examination कैसे होगी, जो आंसर शीट होंगी आपकी आ, उनको क्या करेंगे, बोर्ड ऑफ एजुकेशन में उनको भेजा जाएगा। Papers are evaluated based on example of ideal answers, जो आपने आंसर दिए होंगे उसी के बेसिस पे आपको इवेल्युएट किया जाएगा। फॉल्स रोल नंबर, देखो पहले क्या होता है कि एक, एक नकली रोल नंबर जो है वो अटैच कर दिया जाता है आंसर शीट के साथ बिफोर इवेल्युएशन, ताकि किसी की ऐसी खास पहचान ना हो कि ये किसने, ये कहाँ से आया है या किस तरीके से, थोड़ी आइडेंटिटी उसकी हाइड की जाती है। Once the answer have been evaluated, the identity numbers are matched to the actual roll number of the candidate. ठीक है, the board then issue an official grade. जब पूरा आपका रिजल्ट, आ, मतलब जब आपका पेपर अच्छे से चेक किया जाता है, हो जाता है, उसके बाद क्या करते हैं, एक्चुअल रोल नंबर के साथ वो तो हो गया स्टेप, ठीक है। फिर क्या करते हैं कि आपको एक ग्रेड कार्ड या स्कोर या रिपोर्ट, यानी कि आपका रिजल्ट शो करते हैं। उस रिजल्ट में आपने जो भी नंबर, मार्क्स जो अटेन किए होंगे वो दिखाए जाते हैं आपको, वो आंसर शीट की कॉपी आपके सामने नहीं दी जाती है, ठीक है। ये था Board Examination के बारे में। I hope आपको ये समझ आया होगा यहाँ तक। तो अब एचपी बोर्ड की अगर हम बात करते हैं, थोड़ा सा मैं आपको बिल्कुल ब्रीफ में बताऊंगी। एचपी बोर्ड जब एग्जामिनेशन वहाँ पर होती है तो उसके कौन कौन से सिंपल रूल्स हैं वो आपने ध्यान रख लेने हैं। Eligibility for board final examination, इसका ये होना चाहिए ज़रूरी। Head of the institution are required to send the names of the student, ये हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। Who may desire to present themselves as candidate for department और स्कूल, ठीक है। Board examination provided that they are of good conduct, ये बच्चे के बारे में बोल रहे हैं कि उसका व्यवहार अच्छा होना चाहिए, उसकी अटेंडेंस मिनिमम सेवेंटी फाइव परसेंट होनी चाहिए, ठीक है। और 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 student must obtain at least twenty percent marks in each subject and twenty five percent in aggregate in two terminals and other periodical test. देखो अब आपको, आपने सीसीई के बारे में पढ़ा होगा, वहाँ पर इंटरनल असेसमेंट भी दी जाती है। तो यानी कि कुछ फॉर्मेलिटीज़ हैं जो स्टूडेंट को पूरी करनी होती है पूरे साल में, और उस और स्टूडेंट का क्या बिहेवियर है या इंटरनल असेसमेंट क्या है या कुछ फॉर्मेलिटीज़ वो head of the institution, head of the school उनकी तरफ से वो भेजी जाती है किसके पास, बोर्ड के पास, ठीक है। और इस तरीके से फिर आप एग्ज़ाम इस बोर्ड एग्ज़ाम होते हैं और रिज़ल्ट डिस्प्ले किया जाता है। अब हम बात करते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की, Entrance टेस्ट की, कि Entrance टेस्ट क्या होता है। एंट्रेंस हम बात कर रहे हैं Entrance टेस्ट की। Entrance test and examination that many educational institution use to select student for admission. Mainly जब बच्चा छोटा होता है उसको किसी स्कूल में आपने एडमिशन दिलवानी है, ठीक है। आजकल आप देखते होंगे कि स्कूल में एडमिशन दिलवाने के लिए कुछ ऐसा नहीं है कि सारे स्कूल्स में ये ये प्रोसीजर है, लेकिन कुछ स्कूल्स में कुछ वो प्राइवेट स्कूल हैं, कुछ वो गवर्नमेंट स्कूल्स भी हैं जहाँ पर बच्चे को एडमिशन दिलवाने के लिए Entrance टेस्ट से गुजरना पड़ता है। तो मेनली एक एग्जामिनेशन होती है entrance test. Entrance examination is an examination that many school use to select the student for admission. These exam may be administered at any level of education from primary to higher education, although they are more common at higher level. देखो आपने ये तो मैंने बता दिया आपको कि प्राइमरी लेवल पे बच्चे को जब एडमिशन दिलवानी होती है तो Entrance टेस्ट, टेस्ट का सहारा लेते हैं, लेकिन मोस्ट कॉमनली आपने देखा होगा हायर लेवल पे जब आप अब आप ग्रेजुएशन करके उसके बाद कहीं और जाना चाहते हैं, आप क्या करते हैं किसी दूसरे कोर्स में एडमिशन लेने के लिए आप क्या करते हैं Entrance टेस्ट देते हैं। B.Ed की हम बात करते हैं तो इस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए आपने Entrance टेस्ट दिया था। तो ये इसका नेचर समझते हैं कि Entrance Examination क्या होती है। An entrance examination is conducted in the beginning of uh, academic year. The student have to pass the exam to secure an admission. ठीक है, अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ Entrance Examination. इससे थोड़ा सा आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा।
Generally there are two types of entrance test. एक होता है कॉम्पिटेटिव, सेकंड है आपका ऑब्जेक्टिव्स। कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में क्या होता है, इसमें examinations are ranked and choices of universities and courses are given in the ascending order of rank. ठीक है, और ऑब्जेक्टिव टाइप जो Entrance Test है based on multiple choice question, the rationale is as as much to save work on evaluating millions of candidate using automated means as to balance out the effect of subjective score on conventional papers. ठीक है, तो ऑब्जेक्टिव टाइप में ये इस तरीके से Entrance Test लिया जाता है, ऑब्जेक्टिव जो Entrance Test है। Apart from secondary and higher secondary administration examinations, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो भी कंडक्ट करवाती हैं। ये आप uh, इस चीज़ को ना रिलेट करना, आप जब आप स्कूल से बाहर मान लो स्कूल आपका कंप्लीट हुआ, स्कूल से आपने किसी कॉलेज में एडमिशन लेनी है तो कहीं जगह किसी कॉलेज में एडमिशन के लिए आपको क्या करना पड़ता है, Entrance Test से गुजरना पड़ता है। और बाद में आप क्या करते हैं, कॉलेज से आपने यूनिवर्सिटी में एजुकेशन एडमिशन लेनी है तब भी आपको Entrance Test से गुजरना पड़ता है। तो Entrance Test की क्या क्या करेक्टरिस्टिक्स हैं अब वो भी थोड़ा सा जान लेते हैं। एक तो है फर्स्ट जो है general admission, student will be judged by the overall marks including the marks from the exam by National Centre for University Entrance Examination and the individual scholastic aptitude test secondary exams. General admission यानी कि जिस भी कोर्स में आप एडमिशन ले रहे हैं, जिस भी कोर्स से रिलेटेड आपने Entrance Test दिया है, वो आपको असेस करेंगे आपका जो स्कॉलास्टिक एप्टीट्यूड है, यानी कि आपने कितना स्कोर किया है टेस्ट में, उसके बेसिस पे। In order to secure a screening process that does not solely depends upon academic abilities, practical skill भी उसमें हो सकता है, इंटरव्यूज भी हो सकते हैं जो कि उस प्रोग्राम से रिलेटेड होंगे, उस कोर्स से रिलेटेड होंगे। ये वो ये टोटली डिपेंड करता है कि कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने एग्ज़ाम, Entrance Exam जो है वो कंडक्ट करवाया है। सेकंड है इसकी characteristics, admissions by recommendations. Prospective students who strongly wish to enroll into the university and who also have a certain level of academic abilities and will to learn can be exempted from the exam by National Center for University uh, Entrance Examination are based on recommendations of the principal of his her high school will be judged by a short essay, practical test और एन इंटरव्यू। अब यहाँ पर रिकमेंडेशन का ये नहीं है कि किसी ने उनको सिफारिश उनकी कर दी तो वो एडमिशन उनको मिल जाएगी। नहीं, ऐसा नहीं होगा। Entrance टेस्ट भी उनका होगा, लेकिन वो हाईली रिकमेंडेड होंगे। उनका स्कोर स्कूल कॉलेज में अच्छा होगा और वो हेड ऑफ द स्कूल या प्रिंसिपल के थ्रू रिकमेंड किए जाएँगे और उनको जज करने के लिए प्रैक्टिकल कोई स्किल टेस्ट कर लिया जाएगी या शॉर्ट एसे टाइप कोई उनसे उनका टेस्ट लिया जाएगा या फिर उनसे उनका इंटरव्यू लिया जाएगा, उसके थ्रू उनकी एडमिशन हो जाएगी। ठीक है, ये भी Entrance टेस्ट की करेक्टरिस्टिक्स में आता है। थर्ड है special admission for returning students. Third नहीं है, इसमें फिफ्थ पॉइंट है special admission for returning students. The admission of returning students who have been educated in a foreign school with different education system is not only a significant aspect of interna- uh, internalization of university but also will become a great opportunity for other students to enrich their international consciousness through various culture stimulation. As such, the university conducts special admission for returnee students by exempting them from the exam by National Center for University Entrance Examination. यानी कि जो फॉरेन में पढ़ रहे हैं तो उनको वो पढ़ना चाहते हैं तो उनके लिए भी एग्ज़ाम कंडक्ट किए जाते हैं, उसके Entrance टेस्ट के थ्रू वो भी एडमिशन ले सकते हैं। ठीक है। Special admission for international student on private funds. With the progress of international nationalism, it has become a significant theme for university to accept international student. We have had a vast increase in number of international students from Asian countries. आपने देखा ही होगा, अगर हम एच पी यू की ही बात करते हैं, यहाँ पर भी इंटरनेशनल लेवल के स्टूडेंट्स पढ़ते हैं, अलग-अलग कंट्रीज़ के स्टूडेंट पढ़ते हैं। किसी और यूनिवर्सिटी का एग्जांपल ले सकते हैं आप, किसी आ, और ऑर्गेनाइजेशन में भी आप देख सकते हैं, इंस्टीट्यूशन में देख सकते हैं, बाहर के बच्चे भी यहाँ पर आकर पढ़ते हैं। इंडिया के कितने सारे स्टूडेंट फॉरेन में जाकर पढ़ाई करते हैं, तो उनके लिए भी Entrance टेस्ट के थ्रू एडमिशन का प्रोविज़न रखा हुआ है। Special admission for transfer students, यानी कि जो ट्रांसफ़र स्टूडेंट का अर्थ है जो स्टूडेंट ट्रांसफ़र कहाँ से हुए हैं, इसको पहले पहले आप समझ लीजिए। इसमें क्या है, यूनिवर्सिटी एक ट्रांसफ़र एग्ज़ाम कंडक्ट करवाती है जिसमें कि student graduated from two year colleges, vocational school, university as well as current university student, ये सारे स्टूडेंट उसमें होते हैं। ठीक है, university conducts transfer exam for prospectives students who have graduated from two year college, vocational school, university as well as current university students, उनके लिए करवाती है ये टेस्ट, Entrance टेस्ट के थ्रू वो भी एडमिशन ले सकते हैं। अब इसके क्या बेनिफिट्स हैं या क्या नुकसान है वो भी थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। Benefits of an entrance examination है कि जो बेनिफिट देखो, सबसे बड़ा बड़ा बेनिफिट ये है कि institution can select the talented student by conducting an entrance examination. Mainly आपने ध्यान रखना है ना, Entrance Test इसीलिए लिया जाता है ताकि आपकी एबिलिटीज़ को आप, हम क्या करें या जो भी एडमिनिस्ट्रेशन एडमिनिस्ट्रेशन में जो है वो चेक कर पाएँ कि आप उस कोर्स के लिए सूटेबल हो या नहीं हो। तो ये बहुत ही अच्छा एक मीडियम है जिसके थ्रू आपकी एबिलिटी को असेस करके आपको उस कोर्स में एडमिशन देने का एक माध्यम बनता है। This eliminates bias while evaluating the papers. देखो, जिसको जितनी नॉलेज होगी उसके बेसिस पे उसको एडमिशन मिलेगी, कोई रिकमेंडेशन, कोई बायस बायसनेस यहाँ पर शो नहीं करेंगे। This also eliminates any consideration और discrimination basis caste, creed, socio economic status. वहाँ पर जब Entrance Test होता है तो ये नहीं ध्यान में रखा जाता है कि अच्छा कौन किस घराने से आ रहा है, कौन सी कास्ट से रिलेटेड है, उसका सामाजिक आर्थिक कितना अमीर गरीब है, क्या है, उसका स्टेटस को भी ध्यान में नहीं रखा जाता है। बस वहाँ पर उसकी एबिलिटी को ध्यान में रखा जाता है, उसी को ही जज किया जाता है, उसी को ही इवेल्युएट किया जाता है। अब कुछ इसकी डिसएडवांटेजेस भी हैं, वो भी देख लेते हैं। क्या नुकसान है। देखो, बहुत ज़्यादा टाइम लगता है बच्चे को फीडबैक देने में। अब आपने कोई Entrance Test दिया है, उसका रिजल्ट बनने में, फिर आपको सामने रिजल्ट आने में बहुत ज़्यादा टाइम उसमें लग जाता है, टाइम कंज्यूमिंग है ये। Difficult for the slow learners के लिए। समटाइम ऐसा होता है कि बच्चे ये बोलते हैं हम पेपर टाइम से अटेम्प्ट ही नहीं कर पाए, हमसे कुछ क्वेश्चन छूट गए। तो हो सकता है वो कर सकते थे लेकिन उनको ज़्यादा टाइम चाहिए था, स्लो लर्नर थे वो, तो उनको उस लिमिटेड टाइम में अपनी एबिलिटीज़ को शो करने का मौका नहीं मिलता है। There are chances of a student guessing, bluffing his way through. Sometime ये होता है एमसी क्वेश्चन में हम क्या करते हैं, टिक कर देते हैं, और समटाइम्स ये होता है कि आपने तुक्का मार दिया और ठीक हो गया, ठीक है। तो इससे इस Entrance Test का ये एक नुकसान है कि बच्चे इस तरीके का उनका अपना एटीट्यूड बनाने लग जाते हैं। तो आज के लेक्चर में हमने Entrance Test और Board Examination के बारे में जाना। I hope आपको ये समझ आया होगा। कहीं पर भी कोई भी डाउट होगा आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। एक बार मैं हल्का सा उसको थोड़ा सिंपल से शब्दों में बता देती हूँ कि Board Examination बोर्ड के पास रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है सारे के सारे पेपर कैसे कंडक्ट करने हैं, और ये कोशिश रहती है साइमल्टेनियसली एक जैसा पैटर्न फॉलो करे। वो डिपेंड करता है। अब मेनली मैंने आपको पांच तरह के बोर्ड बताए, जिसमें मुझे लगता है तीन तरह के बोर्ड को हम प्रैक्टिस में रखते हैं।
जिसमें सीबीएसई बोर्ड और स्टेट बोर्ड और बाकी बोर्ड भी मैंने आपको बताए आईसीएसई बोर्ड, ठीक है? इस तरीके के जो बोर्ड हैं, उनके थ्रू एग्जामिनेशंस होती हैं। जैसे सीबीएसई बोर्ड एग्ज़ाम कंडक्ट करते हैं तो सीबीएसई से एफिलेटेड जितने भी स्कूल होंगे, उनका टाइम सेम रहेगा और एग्ज़ाम पैटर्न सेम रहेगा, क्वेश्चन पेपर किस तरीके से बनाने हैं, वो भी उन्हीं उन्हीं के ऊपर डिपेंड होता है। वैसे ही स्टेट बोर्ड की अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कुछ रूल्स होते हैं, वो उनको फॉलो करने पड़ते हैं, उसी के अकॉर्डिंग वो बच्चे के रिजल्ट को बनाते हैं और डिस्प्ले करते हैं। ठीक है? Entrance टेस्ट क्या है? प्राइमरी लेवल से लेकर हायर एजुकेशन तक आप Entrance टेस्ट को यूज़ करते हैं। बच्चे को स्कूल में एडमिशन दिलवाना हो या फिर बाकी स्कूल से हम ग्रेजु कॉलेज में, कॉलेज से यूनिवर्सिटी या बाहर, उसके बाद भी आप क्या करते हैं, Entrance टेस्ट के थ्रू बच्चे की एबिलिटी को उस पर्टिकुलर फील्ड के लिए सिलेक्ट करने के लिए इवेल्युएट करते हैं। तो बस यही था Entrance टेस्ट Entrance टेस्ट और Board Examination के बारे में। Thank you and have a nice day.